और उनके माता पिता के चरणों में नमस्कार, क्योंकि उन्होंने एक ऐसी कंपनी को ज्वाइन किया है जहां पर सिर्फ संस्कार सिखाए जाते हैं, जहां पर गद्दारी नहीं सिखाई जाती, मक्कारी नहीं सिखाई जाती, जहां ईमानदारी सिखाई जाती है। और Asclepius में जो भी फाइटर काम करता है उसको मैं सल्यूट करता हूं, क्योंकि वो ईमानदार है तो Asclepius में टिकेगा और बेईमान है तो बाहर चला जाएगा। तो सभी लाखों लोग जो एक हजार वेन्यू पे बैठे हैं, आप लोगों ने कमाल किया, एक नया इतिहास लिखा। सब लोग सोच रहे थे ये Asclepius वाले महोत्सव में बड़ा कूदते फांदते, देखो भाई हमारे साथ तो हर साल चैलेंज आता है। पिछले साल राम मंदिर, इस साल कोरोना बाबा। पिछले साल नौ तारीख को राम मंदिर का फैसला आया था, धारा 144 लगती तो कहां से फंक्शन होता। पर फिर हमारा जो बाबा बैठा है ना, उससे बड़ी ताकत कोई नहीं है। वो बाबा डमरू बजाता है और खेल हो जाता है। बाबा डमरू बजाता है, खेल हो जाता है। आज भी जहां हम सोच रहे थे अगली साल साठ हजार लोग बैठाएंगे, अरे डेढ़ लाख लोग बैठे हैं। दुनिया वालों आंखें खोल कर देख लो, डेढ़ लाख लोग बैठे हैं। इस सफर को खूबसूरत बनाने के लिए, कामयाब बनाने के लिए छह साल बेमिसाल तक लाने में मेरा कोई बहुत बड़ा योगदान नहीं है दोस्तों। मैंने तो सिर्फ सपना देखा था, कुछ लोगों के साथ काफिला जुड़ता गया, आप जैसे अच्छे लोग साथ आते गए। मैं गर्व से कह सकता हूं कि Asclepius का हर एक फाइटर, हर एक फाइटर ईमानदार है, जाबाज है, सच्चा है, शूरवीर है। और मेरा एक दिल है, कितनी बार जीतोगे, बार बार जीत लेते हो और बार बार मैं नतमस्तक हो जाता हूं। छह साल यहां तक पहुंचने का जो सफर है, इसमें बहुत सारे लोगों का योगदान है, आप सबका एक एक फ्रेशर का योगदान है, हर उस व्यक्ति का योगदान है जो Asclepius को जानता है, जो हमारे बारे में नेगेटिव बात करता है उसका भी योगदान है। कम से कम हमारी कंपनी का नाम तो बताता है किसी को। और जो हमारे साथ हैं उनका तो बहुत बड़ा योगदान है, और उस योगदान का सबसे बड़ा श्रेय जाता है हमारी कंपनी के ऑपरेशनल डायरेक्टर मिस्टर मामचंद जी को, जो हमारे पीछे एक मजबूत स्तंभ की तरह खड़े रहते हैं, अनिल कुरी जी को, जो मार्केट में जा जाके लोगों को ट्रेन करते हैं, और कंपनी के first ambassador mister Mahipal Singh ji को, जिन्होंने इंडिया में नहीं वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया इतने कम समय में इतनी अचीवमेंट लेके, शिव कुमार जी को, रामवीर जी को, अनुज को, अमित दुबे जी को, भंडारी जी को, कुणाल को, मदन लाल जी को, सारे black diamond, blue diamond, diamond, star sapphire, sapphire, ruby, topaz, emerald, platinum, gold, silver, bronze, हर एक वो व्यक्ति जो Asclepius को जानता है, यहां तक पहुंचाने में उन सबका योगदान है दोस्तों, उन सबका योगदान।
छह साल बेमिसाल कर दिया तुमने कमाल, मच गया Direct selling में धमाल, लोगों के हाथ में पकड़ा दिया आँसू पोंछने के लिए रुमाल। <laughs> देखिए, मैंने ऐसे बोला था सेकंड शो में, मुझे थोड़ी पता था, मैं कोई भगवान तो हूँ नहीं। अच्छा, वो बोला भी जोश जोश में था, मुझे नहीं पता लाइव होते कैसे हैं। मैं सीधी बात बताऊँ, मैं तो टेक्निकली बड़ा फेलियर आदमी हूँ। बस वो तो मेरे जोश जोश में दूसरी साल का शो चल रहा था तालकटोरा में, भागी आवाज अंदर से, मैंने बोल दिया एक दिन ऐसा होगा, पिक्चर हॉल बुक होंगे, हजारों होटल बुक होंगे, दिल्ली में शो चलेगा, लोग लाइव देख रहे होंगे। देख रहे हैं भाई। इसलिए कहता हूँ, सच्ची नीयत से, नेक नीयत से, ईमानदारी से, सच्चाई से, बिना लोगों को ठगे, बिना बेवकूफ बनाए, अगर यहाँ से कोई आवाज दी जाएगी तो वहाँ पर उसकी सुनवाई जरूर होगी। हंड्रेड परसेंट परमात्मा वो सारी चीजें करता है। अब परमात्मा को कंपनी बढ़ानी थी, ये लाइव शो कराना था, कोरोना बाबा ही भेज दिए। मैंने खूब समझाया बेरोजगार लोगों को, भाई रोजगार Direct selling में मिलता है, बोला रहने दो Direct selling. भाई बीमार आदमी को समझाया आयुर्वेद में रिजल्ट मिलता है, ठीक हो जाएगा, बोला रहने दे आयुर्वेद। अब कोरोना बाबा ने समझाया तो समझ आ गया। अब कोरोना बाबा बोला कि आयुर्वेद यूज करोगे तो कोरोना से बचोगे, और बेरोजगारों को बोला Direct selling करोगे तो सपने पूरे करोगे, कभी रोजगार ढूँढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों, बहुत ग्रोथ आई है Direct selling इंडस्ट्री में पिछले छह महीने में। मैं ये नहीं कहता हमारी कंपनी में, तकरीबन लोग जानने लगे, समझने लगे। अब यहाँ प्रोफेशनल्स लोग आ रहे हैं। मेरा बेटा अमेठी यूनिवर्सिटी में एलएलबी करता है, तो इसके साथ जितने भी इसके दोस्त पढ़ते हैं वो सब करोड़पति अरबपति हैं के बच्चे हैं। मुझे कल बता रहा पापा मेरी यूनिवर्सिटी में सारे मेरे दोस्त Direct selling कर रहे हैं। मैं कहा उल्लू के पट्टे तू क्या कर रहा है, ज्वाइन करा फिर। बोला दूसरी कंपनी में कर रहे हैं। तो ये ट्रेंड आ गया है, लोग समझने लगे हैं। आप लोग भी समझो कि ये इंडस्ट्री बहुत बड़ी होने वाली है। ये वो इंडस्ट्री है जिसने इस पैंडेमिक माहौल में वो करके दिखाया, जहाँ पर लोग एक एक रुपए के मोहताज हो गए थे, Direct selling वाले रुपए उड़ा रहे थे, उड़ा रहे थे, उड़ा रहे थे। लोग एक एक रुपया कमाने की सोच रहे थे, Direct selling वाले खर्च कर रहे थे। लोग गाड़ियाँ बेच रहे थे, Direct selling वाले गाड़ियाँ खरीद रहे थे। ये Direct selling की ताकत है मेरे दोस्त, ये Direct selling की ताकत है। तो मजा आ रहा है?
मैं ये कहना चाहूँगा कि ये छह साल जो हुए हैं ना, जब एक बैट्समैन बैटिंग करता है तो जब तक छक्का नहीं लगता तब तक ही डरता है। एक रन, दो रन, तीन रन ले लेके धीरे धीरे टाइम निकालता है, पर एक बार छक्का लग जाता है तो दिल खुल जाता है। अब तैयार हो जाओ, छक्के पे छक्के, अट्ठे पे अट्ठे, दस से पे दस से, बारह पे बारह लगेंगे। यहाँ तक पहुँचना मुश्किल था, इससे आगे पहुँचना आसान है। कुमार विश्वास जी मेरे कान में बोले, तेरी कंपनी की पोटेंशियल मुझे एक लाख करोड़ की लग रही है। एक लाख करोड़ की पोटेंशियल Direct Selling की कंपनी की एक व्यक्ति विशेष, एक ऐसे प्रतिष्ठित व्यक्ति को लगी, आज वो मेरे लिए बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट था। दोस्तों, कल क्या होगा क्या नहीं होगा, पर मैं ऐसे लोगों से बुलवाना चाहता हूँ जो ऐसी प्रतिष्ठा रखते हैं कि Direct Selling करने वाले भी एक लाख करोड़ की कंपनी बन सकती है और उसमें काम करने वाले सौ सौ करोड़, हजार हजार करोड़ के लीडर बन सकते हैं। ये बात मैं हिंदुस्तान के हर प्रतिष्ठित आदमी से बुलवाना चाहता हूँ, जिसमें आज एक व्यक्ति बोल के गया है। लेकिन तकलीफ सिर्फ जब होती है जब यहां लोग आके फेलियर हो जाते हैं, जब बहुत तकलीफ होती है। फेलियर होने के बहुत सारे कारण हैं, हम स्टेज के माध्यम से मैं सारे नहीं बता सकता आपको, क्योंकि फेलियर होता कौन है, Direct Selling करता कौन है, जिसको रियल जरूरत है। Asclepius ज्वाइन कौन करता है, जिसको नीड है, जिसके परिवार में जरूरत है, जिसके सपने है, जिसके घर में तकलीफ है, प्रॉब्लम है। ऐसे middle class, lower middle class, ऐसे लोग इस इंडस्ट्री में आते हैं। और जब वो लोग फेल हो जाते हैं ना, तो मेरे दिल पे बहुत लगता है, मेरे एकदम से मैं कह रहा हूं, मतलब मैं ब्लेंडर स्ट्रेस में आता हूं कि यार अगर अंबानी का बेटा आके यहाँ फेल हो जाए, किसी करोड़पति का बेटा आके फेल हो जाए, समझ में आता है, पर एक गरीब किसान का बेटा आके यहाँ फेल हो जाए, समझ में नहीं आता, क्योंकि उसके पास दुनिया में दूसरा कोई रास्ता नहीं कामयाब होने का। एक रास्ता जो परमपिता परमात्मा ने बनाया था वो उसको मिला, और वो अपनी बेवकूफियों के कारण या अपनी ना समझी के कारण या फेल हो जाता है दोस्तों। और ये जब फेलियर आता है ना, ये दिल पे लगता है, क्योंकि मुझे पता है कि हमें और आपको, हम मिडिल क्लास लोग हैं, इस इंडस्ट्री के सिवा हमारी पहचान, हमारा सम्मान, हमारा मान, हमें पैसा कोई नहीं कमवा सकता। तो मैं <clears throat> यहाँ दिल्ली से जितने भी लोग लाइव देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उनको सिर्फ एक बात कहना चाहूँगा मेरे दोस्त, बहुत मुश्किल से मिलती है ये इंडस्ट्री, बहुत किस्मत वालों को मिलती है इंडस्ट्री। हम कोई बीटेक, एमटेक, आईपीएस, आईएएस नहीं है मेरे भाई, हम मिडिल क्लास लोग हैं, लोअर मिडिल क्लास लोग हैं, गरीबों के बच्चे हम। हमने सबर साइकिल पे जिया है, हमने नॉर्मल स्कूल में पढ़ाई की, हमने नॉर्मल जिंदगी जी है। अगर हमें ये धंधा मिल गया तो पीछे मत हटना, डटे रहना, मैदान मत छोड़ना, चार साल अपने अपलाइन का हाथ पकड़ लेना। शॉर्टकट में बताता हूं, जो सिखाता है सीखना, जो समझाता है समझना, खुद को जीरो समझना, अपलाइन को हीरो समझना। मैं लिख के दे सकता हूं, जिस गरीब आदमी ने हाथ Asclepius के हाथ में दिया, उसको अमीर ना बना दिया तो असली बाप की औलाद नहीं। मैंने ये कंपनी दिमाग से नहीं बनाई, ना ही मेरा दिमाग चलता। मैंने जितनी बातें बोली है दिल से बोली है, जो सारी सच होती है। दिमाग नहीं लगाया मैंने, मैंने यहां से बनाई है कंपनी। मैं कंपनी नहीं समझता, इसे पूजा करता हूं मैं इसकी। अब साला हमारा इतना बड़ा शो था, हरामजादे कुत्ते जो बाहर बैठे हाय मार रहे हैं कल से। मुझे बुखार हुआ, जुकाम हुआ, खांसी हुई, सुबह मेरी उंगली पिच गई, मतलब पूरी कोशिश कर ली कि ये आदमी शो में ना जाए। तुम्हारा फूफा फिर भी आया। जितनी हाय लगानी है लगाओ, जितनी हाय लगानी है लगाओ, साला दुनिया जीत के दिखाऊंगा। वर्ल्ड की नंबर वन कंपनी ना बना दी sanjeev kumar ने। रिकॉर्ड करो रिकॉर्ड, वर्ल्ड की नंबर वन कंपनी ना बना दी, वर्ल्ड की नंबर वन, वर्ल्ड की नंबर वन। अपने बाप की औलाद नहीं है बेटा मेरा बाप, अपने बाप की औलाद नहीं, वर्ल्ड की नंबर वन, वर्ल्ड की नंबर वन, वर्ल्ड की नंबर वन, वर्ल्ड की नंबर वन कंपनी बनाऊंगा। वर्ल्ड की नंबर वन। एमवे के मालिक को सुनना है वो सुन ले, हर्बल लाइफ के मालिक को सुनना है सुन ले। साले छक्का बस इसका इंतजार था, बैटिंग चालू हो चुकी है। मुझे नहीं आता लोगों का यूज करना, कड़वा हूं, गालियां तक दे देता हूं अपने लीडर को, लेकिन कोई बुरा नहीं मानता। और साले उल्टा आके बोलते सर दी बड़ा मजा आया आज तो। हिंदुस्तान का पहला ऐसा MD हूं कि लीडरों को गाली देता हूं, फिर बोलते हैं सर बहुत दिन हो गए गाली दो ना। या अविनाश कल आके बोलता है मेरे को सर इस शो को कैसे करूं, मैं बोला आपने गालियां नहीं बकी, गाली बकोगे तो अच्छा शो कर दूंगा। जमात से कड़वा हूं, लेकिन यहां से कभी नहीं सोचा किसी का नुकसान कर दूं, प्रोडक्ट का रेट फालतू में बढ़ा दूं, प्लान में कुछ चेंज कर दूं, लोगों का खा जाऊं, लोगों का हजम कर जाऊं, लोगों के पैसे पी जाऊं, कभी नहीं सोचा। हमेशा ये सोचा मैं ज्यादा कैसे दे सकता हूं, मैं और ज्यादा क्या कर सकता हूं। अभी पहला चेक नहीं आता था बिना केवाईसी के, मैंने सोचा यार पहला चेक जाना चाहिए, एक नया बच्चा को पहला चेक ऑनलाइन केवाईसी पे आ जाना चाहिए, फिजिकल केवाईसी आए चाहे ना आए, क्योंकि उसका कॉन्फिडेंस होता है, वो उसका पहला चेक नहीं होता, वो हजार रुपए उसे करोड़ों में दिखते हैं। मैंने पहला चेक देना शुरू किया। कौन साला MD देता है?
ये 90 परसेंट जितने बाज़ार में बैठे हैं, साले बनिया बुद्धि के लोग हैं। 24 घंटे बनियागिरी करते हैं, दिमाग लगाते रहते हैं, इधर से चूस ले, इधर से चूस ले, इनका खून निकाल ले, इनका खून चूस ले, इनसे काम करा ले, अपना मुनाफा दे, कंपनी को बड़ी बना। किसने सोचा आज तक कंपनी के बारे में, लोगों के बारे में? मेरे को एक एग्जांपल दो इंडिया में आप। अरे तू जहाज़ ले जा लाला। क्यों? क्योंकि किसी को समझ नहीं आया इंडस्ट्री क्या है। मैं भी लालची था, झूठ नहीं बोलता। मैं भी इस कंपनी को खोला पैसे कमाने के लिए था, मेरे से झूठ नहीं बोला जाता, ये सच्चाई है। लेकिन जब मेरी इस कंपनी में सफर बढ़ता रहा, आगे मैं बढ़ता रहा, लोग कामयाब होते रहे, पैर छूना, प्यार करना, गुरुजी आपके से जिंदगी, कुणाल गले लगता है तो रोने लग जाता है, महिपाल सर अचीवमेंट पाते हो तो इतना प्यारा मैसेज भेजते हैं, साली आँखों में आँसू आ जाते हैं। मैंने कहा यार ये क्या बन गया तुझसे, लालच लालच में क्या बन गया, लालच लालच में एक मंदिर बन गया। लोग ठीक होते हैं, दुआएँ देते हैं, पैरों में पड़ जाते हैं, अरे गुरुजी मैं ठीक हो गया, मेरे औलाद हो गई, मैं बेऔलाद था, मेरे घुटने ठीक हो गए, मेरे ब्लड कैंसर में आराम हो गया, मेरी पैरालाइज ठीक हो गई। मैं भी लालची था, मैंने कंपनी बनाई थी पैसा कमाने के लिए, लेकिन लोगों ने मेरा सोच, मेरा दिमाग जो सोचता था वो सब गलत साबित कर दिया कि लोगों ने कहा संजीव सर तुम पैसा कमाने के लिए नहीं, तुम तो लोगों के कमाने के लिए पैदा हुए हो। ये मुझे आज ये समझ आता है इंडस्ट्री में कौन लोग आते हैं, ये कोई मजदूरों की फैक्ट्री थोड़ी है यार कि भाई मेरे पास सौ मजदूर है उनको निकाल दिया तो दूसरी फैक्ट्री में नौकरी मिल जाएगी। हाँ है ना, मिल जाएगी नहीं मिल जाएगी। यहाँ पर कौन आता है? कोई बीटेक बेचारा, कोई एमटेक, कोई एमबीए, कोई एमए करके पूरी जिंदगी लगा देते हैं बच्चे, सुबह से शाम तक घूमते हैं। उन गरीब बच्चों को देखो जिन्होंने बेचारों के आईडी के पैसे बड़ी मुश्किल से दिए, छप्पर घर में पड़ा है, सुबह निकल रहे हैं बाइक लेके, झोला धूप में गर्मी में, और साले ये कंपनी के मालिक अपने लालच के लिए उनका खून चूसते हैं। संजीव कुमार ने नहीं चूसा, इसलिए इनकी आँखों में मैं चुभता हूँ। और बेटा मैंने कहा था अभी तो आई ना हूँ, जिस दिन शीशा बन जाऊँगा दुनिया देखेगी। मुझे समझाते हैं, पहले दिन से समझा रहे हैं, जब से कंपनी खोली लिक्विड प्रोडक्ट मत बेच बर्बाद हो जाएगा, हो गया। ट्रांसपोर्टेशन महँगा है, मैन्युफैक्चरिंग महँगी है, लीकेज है, ये है, फलाना है, ढिमका है। फिर एक मेरा बड़ा अच्छा शुभ चिंतक मेरा अपलाइन होता था कहीं, मैं उसको प्लान समझा रहा, बोला कितने पैसे बचा लेता है? मैंने कहा सर एक आईडी पे हजार रुपए मुश्किल से बचते हैं। फिर उनमें क्या करता है? मैं फैक्ट्री भी उसी में बनाता हूँ, स्टाफ की तनख्वाह भी उसी में देता हूँ, डेवलपमेंट। बोला पागल आदमी, एक आईडी पे तीन हजार से नीचे बचे तो क्या बचे? ये सोच है इन लोगों की। और ये साले मुझसे कंपटीशन की बात करते हैं, मुझसे कंपटीशन करेंगे, इनका बाप का बाप भी मुझसे कंपटीशन नहीं कर सकता है।
अरे मुझे बांटना आता है, मैं अपने लोगों से प्यार करता हूं, मैं अपने परिवार से प्यार करता हूं। मुझे Asclepius में ऐसा नहीं लगता, मैं इतना अपने बच्चों को प्यार नहीं करता जितना अपने Asclepius परिवार को प्यार करता हूं। मैंने छह साल से ना बीवी देखी ढंग से, ना बच्चों के साथ रहा ढंग से, छह साल से Asclepius परिवार के साथ चौबीस घंटे लगा हुआ हूं। मुझे गुस्सा इसलिए साले हाय मार रहे हैं ना, साला मुझे कल बुखार था ना जुकाम था, दूर दूर तक खांसी थी, कल दोपहर से चालू, पता नहीं कहां मंत्र पढ़ रहे हैं बैठ बैठ के। कुमार विश्वास जी आए, बता रहे मुझे, भाई संजीव तेरी कंपनी का नाम आते ही धै मेल धै मेल, इतनी मेल आ गई, मत जाओ, ये है वो है, आप यूथ आइकॉन हो। कुमार विश्वास जी खुद बता के गए अभी, आप यूथ आइकॉन हो, आपके दो ढाई करोड़ फॉलोअर हैं, आपको इन कंपनियों के प्रोग्राम में नहीं जाना चाहिए। बोला मैंने कही भाई संजीव जिसके शत्रु ज्यादा है इसका मतलब आदमी एक नंबर है। बोला तब मैं यहां आया, मैंने देखा यार इतनी मेल एक आदमी के लिए, इसका मतलब कोई अच्छा काम कर रहा है। बोलते जिंदगियां बना देंगे, जिंदगियां बना देंगे, हम आपकी जिंदगी के साथ हैं, मतलब दिमाग लगाए जा रहे हैं। अब भाई हमने तो प्लान बनाया था अपने दिमाग से, किसी का कॉपी किया था क्या? पहले कोई ऐसा प्लान था इस हिंदुस्तान में? हम तो प्रोडक्ट बनाते हैं तो अपने आर से बनाते हैं, अपने दिमाग से बनाते हैं, अब कॉपी करने में लग रहे हैं। हा? कहते हैं हम आपके साथ हैं, हम आपकी जिंदगी के साथ हैं। तुम साले जिंदगी में साथ नहीं हो, मैं तो जाने के बाद भी अपने लोगों के साथ हूं। तुम जीते जी जिनके साथ नहीं हो, मैं तो अपने लोगों के साथ मरते दम तक हूं। अगर वो दुनिया से भी चले जाएंगे तो एक इंसान है जो उनके परिवार का भरण पोषण पालन करेगा, क्योंकि मैंने दौलत को कुछ नहीं माना, सिर्फ एक कागज का टुकड़ा माना है। मैंने इंसानियत को मोहब्बत दी है, लोगों को मोहब्बत दी है, लोगों के इमोशंस की कदर करी है। आंखें जो नम होती है लोगों की, मैं उसकी कदर करना जानता हूं। मुझे दौलत से इतनी मोहब्बत ना थी, ना है और ना कभी रहेगी। ऐसे होता है। अब हम योजना लाए, बोला योजना चला दी, Asclepius ने हम भी कॉपी कर लेते हैं कि कोई फाइटर इस दुनिया से चला जाएगा तो ये देंगे तो, तो एक दो कंपनी का खुद दूसरा डायरेक्टर साला छह महीने उम्र नहीं, मैं भी दूंगा। उल्लू का पट्टे अपने घर का दरवाजा तो देख पहले, साले वो तो टूटा हुआ है तेरे पे, वो तो बदली नहीं हुआ। ऐसे ऐसे करना चाहिए, इस तरह करते हैं कॉपी। अरे करो तो दिल से करो, मैं कहता हूं करो मुझे कॉपी, करो मुझे कॉपी, बनाओ ऐसी अच्छी कंपनियां, दो लोगों को अच्छा भविष्य मैं करूं, मैं तुमसे कंपटीशन भी नहीं करूंगा, तुम्हारी इज्जत करूंगा, पर दिल से बनाना, दिल से, दिमाग से नहीं, लोगों का खून चूसने के लिए नहीं, लोगों को कमवाने के लिए बनाना। मैं इज्जत दूंगा उन लोगों को, बनाओ ऐसी कंपनी।
कुछ पुरानी पुरानी कंपनी होगी, हमारे लेवल प्लान को देख के लेवल प्लान ला रही है, कभी कुछ कर रही है, प्रोडक्ट को देख के प्रोडक्ट ला रही है, पुराने हो गए साले। लाला जवानी में इतनी मेहनत करने लेते तो घुटने तो ना घिसाने पड़ते बुढ़ापे में। नेटवर्क बचाते घूम रहे अपना, Asclepius में लोग जा रहे हैं, Asclepius में लोग जा रहे हैं, Asclepius में लोग जा रहे हैं। हम बुलाने जाते हैं, हम बुला, sanjeev kumar ने आज तक एक भी फोन किसी को किया? और मैं आज फिर एक ऐलान करता हूं इस माइक के माध्यम से, बच्चों मत पड़ो इन गधों के चक्कर में, कोई नहीं है हमारे टक्कर में। आप सब लोग जो भी Direct Selling कर रहे हैं, अगर आप अच्छी इनकम पा रहे हैं, पक्का उसी कंपनी में रहिए। मैं बिल्कुल नहीं चाहूंगा डिस्टर्ब होना, ना डिस्टर्ब करना, ये मेरी नीति में नहीं है, मेरे एथिक्स में नहीं है, मेरी ये वैल्यूज नहीं है। अगर कोई भी आदमी अच्छे पैसे किसी भी कंपनी में कमा रहा है, कोई भी कंपनी आराम से रहे भाई, काम कर, पैसे कमा, गाड़ी खरीद, हमारी बेस्ट विशेष तेरे साथ है। लेकिन अगर तुझे लगता है तेरा इस्तेमाल हो रहा है, तुझे लगता है कि तुझे यूज किया जा रहा है, और तुझे लगता है कि तेरे सालों निकलने के बाद आज फेलियर मेरे हाथ में, तो आप फेलियर मैं बनाऊंगा तुझे अचीवर। उन लोगों के लिए मेरा दरवाजा हमेशा के लिए खुला हुआ है जो कहते हैं Direct Selling, Direct Selling जैसा इजी काम ही नहीं है। प्रोडक्ट में दम होना चाहिए, कंपनियों की यूएसपी होनी चाहिए। बोलते हो ये तो छह साल पुरानी है, मेरे पास इंफ्रास्ट्रक्चर बीस साल पुराने वालों के पास नहीं है, वो इंफ्रास्ट्रक्चर मेरे पास है जो मैंने आपको भी एक झलक दिखाई है। इधर से खरीदा इधर बेचा, इधर से खरीदा इधर बेचा, इसे Direct Selling कहते हैं। ट्रेडिंग कहते हैं, ट्रेडिंग क्या कहते हैं? ट्रेडिंग कहते हैं इसको, इधर से खरीदा इधर बेचा, ये Direct Selling कहते हैं। ये ट्रेडिंग होती है। Direct Selling क्या होती है? अपना रिसर्च का प्रोडक्ट, अपना आर एन डी कराया हुआ प्रोडक्ट, अपने साइंस लगाया हुआ प्रोडक्ट, अपनी योग्यता से बनाया हुआ प्रोडक्ट, योग्यता से वो प्रोडक्ट जब बाजार में जाए तो लोग बोले कि मजा आ गया। अगर एक डायरेक्ट सेलर को एक कंज्यूमर बोलेगा तेरे प्रोडक्ट लेके मजा आ गया, पैसे नहीं, सस्ता महंगा, ये सब अकड़म तकड़म, ये जितने भी बाजार में बैठे हैं ये सिर्फ आदमी का दिमाग घुमाने का खेल कर रहे हैं। अंडरस्टैंड? पैसे नहीं देखता कोई, कोई डायबिटीज वाला पैसे देखेगा? हाँ, जिसके घुटने में दर्द है वो पैसे देखेगा? जिसको बच्चा नहीं हुआ दस साल से बीस साल से भी औलाद है पैसे देखेगा? जिसकी बच्चेदानी की गांठ में रसोली हो पैसे देखेगा? पैसे कोई नहीं देखता, रिजल्ट देखता है। यही कहना चाहता हूं इस प्लेटफॉर्म से कि Direct Selling होती है कि जिसको मैंने प्रोडक्ट दिया ना वो डायरेक्ट सेलर ना बने, पर मेरा प्रोडक्ट दस घर में दे के आए, मजा आ गया भाई Asclepius के प्रोडक्टों में। ये होते हैं इथिकल रियल Direct Selling। इधर से लिया, किसी से सरफ ले रहा है, किसी से साबुन ले रहा है, किसी से चड्डी ले रहा है, किसी से बनियान ले रहा है, उल्लू के पट्टे साहब।
फिर बोलते हैं हम Direct selling कर रहे हैं। ये Direct selling होती है, ये बेवकूफ बनाना होता है, ये बेवकूफ बनाना होता है। Direct selling होती है, मैं करके दिखाऊँगा अभी। मैंने कहा ना लग गया ना सिक्स, सिक्स लग गया, तीन महीने, तीन महीने गिनती कर लेना आज से तीन महीने। जो प्रोडक्ट तुम यूज कर रहे हो ना और यूज करा रहे हो तीन महीने, टेस्ट ऊपर नीचे हो सकता है, ये मत सोचना पुराना टेस्ट नहीं मिल रहा। तीन महीने चैलेंज स्टेज से कह रहा हूँ, स्टेज से तीन महीने डबल रिजल्ट नहीं बढ़ा दिए, डबल नहीं कर दिए तो मेरा नाम संजीव कुमार नहीं, डबल रिजल्ट नहीं कर दिए मेरा नाम संजीव कुमार नहीं, रिजल्ट डबल करूँगा। लोग कहते हैं ना Direct selling वाले रिजल्ट गिराते हैं, मैं रिजल्ट बढ़ा के दिखाऊँगा। और एहसास करना हो ना तो तीन महीने बाद ठंडा ब्लास्ट पी लेना, उस रात में एहसास हो जाए। भाई अपना अपना स्टाइल है काम करने का, अपना स्टाइल तो यही है, ठोक के कहते हैं, ठोक के करते हैं। आज तक ना पीछे हटे ना कभी पीछे हटेंगे। कौन MD लगाता है सारा पैसा कमा के मैन्युफैक्चरिंग प्लांटों में? साले डरे रहते हैं, कल कंपनी बंद हो गई तो शिकायत हो गई तो केस हो गया तो फलाना हो गया तो ढिमका हो गया, हिजड़े की औलाद साले मेरे से पंगा लेंगे। मैं नहीं डरता भाई, कुछ भी हो जाए चाहे, मैंने जनता कमा रखी है। अगर मैंने गलत नहीं किया होगा मेरी जनता रोडों पे होगी, मुझे पता है। अगर मैंने गलत नहीं किया होगा तो हमने लोग कमाए हैं, लोगों का यूज नहीं किया हमने। मुझे नहीं डर लगता, जितना आता है सारा लगा देता हूँ। तीस करोड़ का ये प्लांट तैयार हो रहा है, फिर फूड सप्लीमेंट का प्लांट तैयार हो रहा है। कह रहे दो फैक्ट्री तो बना ली, दो और बना रहा है, और चार बनाऊँगा, पूछ फाड़ लो मेरी। यूनिक सेलिंग पॉइंट होगा हमारी कंपनी का, आज बता देता हूँ तुम्हें। बाहर का प्रोडक्ट नहीं लेंगे, 99 परसेंट, एक परसेंट कोई प्रोडक्ट हो सकता है, 99 परसेंट मैं बोल रहा हूँ। फैक्ट्रियाँ लगेगी अपनी, टॉयलेटरी लगेगी लगेगी अपनी। लोग कहते हैं एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट मैं लाऊँगा, एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट, लेकिन किसान जब फसल में डालेगा ना तो तुम्हें दुआ देगा और फैक्ट्री होगी अपनी, हर एक फैक्ट्री अपनी होगी। जितने प्रोडक्ट अपन बेचेंगे सब अपन बनाएँगे। सारा पैसा यहाँ से वहाँ लगा दूँगा, नहीं चाहिए एक भी पैसा। आदमी खाली हाथ आता है, खाली हाथ जाता है, नाम लेके जाता है, सम्मान लेके जाता है। संजीव कुमार का एक ही सपना है, दुनिया से जाए सौ साल तक लोग याद करें कि एक शेर का बच्चा साला हिंदुस्तान में पैदा हुआ था।
क्वांटिटी पे क्या करना, कई बार लीडर आके बोलते हैं, सर, ये ले आओ। अरे भाई, मैं लेके तो छप्पन सौ प्रोडक्ट ले आऊँ। रोज कोई आ जाता है, ये बेच लो, ये बेच लो, नहीं बेचना किसी का प्रोडक्ट, मुझे नहीं पता वो क्या डालता है, क्या नहीं डालता, क्या सही है, क्या गलत है। आज हमारा रॉ मटेरियल स्टोर आपने देखा, जाके घूम के आओ, जयपुर विज़िट करके आओ, जो भी बड़े लीडर है, देख के आओ हम कैसे चीज़ें बनाते हैं। मैंने साला किसी को नौकरी पे रखा, आयुर्वेदिक फैक्ट्री में एक साइंटिस्ट को तो मैंने कहा मेरा ये प्रोडक्ट है, इसमें केसर डलता है। <laughs> मज़ाक कर रहे हो सर, कैसी बात कर रहे हो? साला नौकरी भी दे रहा हूँ, मुझे कह रहा है मज़ाक कर रहे हो। मैं कहा क्यों? बोला केसर आज तक मैंने किसी कंपनी को डालते नहीं देखा, डेढ़ लाख रुपए किलो है। बोला मेरा अट्ठाईस साल का एक्सपीरियंस है, मैंने किसी को केसर डालते नहीं देखा। मैंने कहा बाबा केसर से ऊपर भी अगर कुछ होता हम वो भी डालते, लेकिन हम अपने प्रोडक्ट के साथ और अपने लोगों के साथ कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। सारा सिस्टम तैयार हो रहा है, एक्सपोर्ट यूनिट बन रही है एक तरह की, बेचेंगे, बाहर भी बेचेंगे। गोरे लोग इंतज़ार कर रहे हैं, गोरी मैडम कहाँ गई? बोला ना, नहीं गोरी गोरी मैडम वो कहाँ गई? अरे हमें देसी नहीं विदेशी चाहिए। बोला उन्हें, भूली देती रहेंगी या कभी? इनसे पूछो तो सही, आयुर्वेदा जानते नहीं जानते, आज ही क्लियर हो जाएगा बिकेगा नहीं बिकेगा। है, जैसे वो है ना, चप्पल नहीं थी तो क्लियर हो गया, अभी जूते बिकेंगे। तो इनसे है? गई गई अपना खो गई ना तो आईडी लगा देता। अभी तो इनसे फूल ही ले रहे हैं ना, थोड़े साल और दो मुझे, क्योंकि जब बाहर जाएँगे ना तो मेरी जो नीति बाहर जाने की है वो वो नहीं है जो कंपनियाँ करती है। लंदन में कंपनी रजिस्टर्ड करा के सर्टिफिकेट डाल दो, बांग्लादेश में रजिस्टर्ड करा के सर्टिफिकेट डाल दो, वर्चुअल ऑफ़िस ले लो। ये इंडस्ट्री साली चोरों की है, मैं सही बता रहा हूँ, बेईमानों की है। हर टाइम दिमाग लगाते रहते हैं, लोगों को बेवकूफ़ बना दो बस। हमारा ऐसा नहीं होगा। हम जब जाएँगे तो उन प्रोडक्टों के साथ, उस ऑथेंटिकेशन के साथ, उन एथिक्स के साथ, उन वैल्यूज के साथ, उन प्रिंसिपल के साथ जाएँगे। मेरा सपना है कि मेरी कंपनी यूएसए में भी चले, यूएसए गवर्नमेंट भी हमारे प्रोडक्ट अप्रूव करे। कुछ ऐसा करना है जिसमें दोस्तों समय लगेगा, पहले हिंदुस्तान को जीतेंगे फिर दुनिया की बारी है।
तैयार हो? जो भी लोग लाइव देख रहे हैं भाई, उन्हें हाथ जोड़ के माफ़ी माँगता हूँ, सुबह से बेचारे बैठे हैं, भूखे प्यासे। लेकिन देखो, ये तो खाने की भूख है, मिट सकती है, दोबारा खाना मिल जाएगा। लेकिन जो ज़िंदगी यहाँ मिलती है ना, एक बार ये ज़िंदगी जीत लो, पता नहीं कैसा कैसा खाना लोग परोस के देंगे तुम्हारे को, कैसी ज़िंदगी तुम्हारी होगी। दोस्तों, वो कह रहे थे ना, शिव कुमार जी कह रहे थे ना सेक्रीफाइस हाँ त्याग करना पड़ता है। बड़ा आदमी बनना है तो त्याग करना पड़ता है। जो फिरेगा वो चरेगा, जो फिरेगा वो चरेगा, और जो घर छोड़ेगा वो रिकॉर्ड तोड़ेगा। तैयार हो? अच्छा, वाकई में आपको लगता है कि हम लोग बिजनेसमैन टाइप लोग हैं? नहीं, दिल से बताओ, लगता है? अपना तबसा नहीं लगता, अपनी कंपनी नहीं लगती? मैं हमेशा कहता हूं ये लोगों की कंपनियाँ होती है मेरे दोस्त, ये कोई फैक्ट्री नहीं है कि सौ मजदूर निकाल दिए दूसरी फैक्ट्री में चले जाएँगे। ये Direct selling इंडस्ट्री है, लाखों लोगों का भविष्य लगा है। मैंने इस कंपनी को पब्लिक कंपनी माना, इसलिए मैं ऐसे काम करता हूं। मैं इस कंपनी को कभी अपनी कंपनी मानता ही नहीं। मैं उस कुर्सी पे बैठने में कभी बहुत ज्यादा खुश होता ही नहीं, क्योंकि कुर्सी पे बैठा है आपने, MD सीईओ बनाया आपने, नाम बनाया आपने, सम्मान बनाया आपने, पहचान बनाई है आपने। मेरे लिए सर्वोपरि मेरी दौलत, मेरा परिवार, मेरा पैसा नहीं, आपका परिवार, आपकी दौलत और आप हो और रहोगे, ता उम्र रहोगे। लगती है अपनी सी कंपनी? है? फिर जला दूँ बाहर वालों को? चलो चलो दूसरा रुमाल उठवा देते हैं फिर। एक तो ले लिया था सुबह, छह साल हो गए। नहीं, अच्छा हाँ, अच्छा सभी लोग लाइव हैं ये? अहमदाबाद वालों से कनेक्ट करो एक बार। हाँ, मिले लोगों से थोड़ी देर मिलने, इतने सारे लोग हमारे लाइव देख रहे हैं हमें। हाँ जी, किसे कनेक्ट कर रहे हो? अमृतसर। आप म्यूट करो, अनम्यूट करो आवाज। अरे वाह, क्या बात है अमृतसर वाले। God bless you, happy birthday to you, thank you so much. सब लोग फट्टे चको, आज टू अनम्यूट, अनम्यूट करो। ओ तालियाँ, क्या बात है अशोक भाटिया जी, जलवे आपके। वाराणसी जी, जवान आदमी, वाराणसी।
क्या बात है ओम प्रकाश साहब, क्या हाल है? अरे बुढ़ापे में जवानी से जैसा जोश है आपका। म्यूट क्यों हो रहा है ये? ओके, रायपुर रायपुर, क्या बात है रायपुर वालों, छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया। ताली बजाओ यार, ये लोग हमारे गेस्ट हैं, ये हमारी, हमारा परिवार है। जोधपुर जोधपुर, ये Jodhpur, best of luck, God bless you. क्या बात है गजेंद्र सिंह जी, धमाल कमाल, रेंज रोवर गाड़ी ले ली आपने इतने कम समय में। वाह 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 वाह, क्या बात है गजेंद्र जी, क्या बात है। अरे राजस्थान के रणवीरों, दुनिया जीतनी है, दुनिया, दुनिया जीतेंगे दुनिया। केम छो अहमदाबाद, अहमदाबाद केम छो? ओ अहमदाबाद मजा में छो? एक गुजराती सब पे भारी। अरे भाई गुजरात वालों, आप तो पक्के पैदाइशी बिजनेसमैन हो, तो आपके तो 100 करोड़ की गारंटी पक्की ले लो, आप तो 100% कमाओगे। Thank you Amritsar, thank you Varanasi, thank you Raipur, Jodhpur, Ahmedabad और हमारे भाई मित्र। नेक्स्ट करो, लेके आओ, मिल लेते अपने लोगों से यार। अब ऐसी मुलाकात होगी, कोरोना बाबा का आशीर्वाद है, क्या करे।
क्या कह रहा था?
आज भी कुछ प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं, आज भी बहुत अच्छे प्रोडक्ट लॉन्च करेंगे, कुछ unique product, self R and D product. ऐसा एक प्रोडक्ट लॉन्च करूंगा जो अभी तक किसी ने सोचा भी नहीं, ना किसी ने बनाया, और बनाएगा तो भी दिक्कत आएगी। प्रोडक्ट लॉन्च करें या पहले लोगों से बात करें? लोगों से बात कर लेते हैं, अपने सारे लोग बैठे इंतजार कर रहे हैं। ये आगरा, कैसे आगरा वाले? अरे आपके यहां तो अजूबा है, ताजमहल है। जय हो आगरा वालों आपकी, best of luck, God bless you, happy birthday to all of you. परमात्मा आप में हिम्मत, शक्ति, जज्बा दे दुनिया जीतने का। God bless you.
Thank you, thank you sir, thank thank you very much Guru ji, thank you sir.
अरे क्या हाल है Arun ji? Arun Dwivedi जी कैसे हो आप?
बहुत बढ़िया गुरु जी, बहुत बढ़िया गुरु जी, आशीर्वाद आपका, बहुत मजा आ रहा है गुरु जी।
कैसा चल रहा है फंक्शन? फंक्शन कैसा चल रहा है?
गुरु जी बहुत बढ़िया, पूरी टीम बहुत बढ़िया गुरु जी, बहुत बढ़िया,
बहुत बढ़िया। फट्टे चकोगे?
मजा आ रहा है गुरु जी। सर जी गुरु जी,
ओ गुड। गुड़गांव चलते हैं, गुड़गांव। क्या हाल है गुड़गांव, कैसे हैं आप लोग? अरविंद जी अपने लोग हैं यार। अरविंद चौहान, मुझे सुन पा रहे हैं गुड़गांव के लोग? गुड़गांव आप सबको best of luck, God bless you, happy birthday to all of you. Sikar आ गया, सीकर राजस्थान, सीकर वाले संदीप जी, क्या बात है। God bless you, God bless you, best of luck, happy birthday to all of you. इसी तरह दिन दुनी रात चौगुनी तरक्की करो, परमात्मा आपको हिम्मत, शक्ति, जज्बा दे इस सच्चाई, ईमानदारी, नेक नियत के साथ काम करने का। Thank you Sikar. Nagpur, ए मराठा, ए मराठा, मराठा मरता है मारता है, क्या बात है नागपुर। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे श्रीकांत जी, प्रणीता जी, प्रदीप धोटे जी, आपको बहुत बहुत best wishes, happy birthday to all of you, God bless you. इसी तरह आगे बढ़ते रहो, फट्टे चकते रहो, दिन दुनी रात चौगुनी तरक्की करते रहो, और जहां मेरी जरूरत हो मुझे फोन करते रहो। और हमारे भाई बच गया कोई स्टेशन? अब इसकी भी कॉपी करो, करो कॉपी, तेल निकल जाएगा। रोहतक, रोहतक का है रोहतक? तो कहां है रोहतक? यार तुम हरियाणवी कहीं कनेक्ट हो ही ना यार।
जाइए आवाज यहाँ से होने में आएगा नहीं। अरे आवाज जाएगी नहीं यहाँ आप जाएगी, जा रही। Agra two, Agra two sir, Agra two,
यहाँ लाओ ना।
Agra Jaiveer sir की team, Agra, Agra, Agra.
Sir Bihar, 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 Patna sir, tiger team Bihar Patna sir.
अरे वाह पटना वालों, कैसे हो आप? Happy birthday to all of you, God bless you, best of luck.
Yes,
ये हिम्मत, ये जज्बा, ये ताकत बनी रहे। दुनिया जीतनी है आप लोगों को, दिखाना है कि गरीब, गरीब पैदा होना हमारी कमजोरी है, लेकिन गर-, गरीब पैदा होना हमारी मजबूरी है, लेकिन गरीब मरना हमारी कमजोरी है। और पटना वालों, सरकार किसी की हो, Asclepius का राज चलेगा, राज।
Thank you so much sir, thank you so much.
कहां है जयवीर सिंह? आगरा।
Wish you all the best best of luck Jaiveer Singh ji. आपने फट्टे चक दिए, कमाल कर दिया। बहुत बड़े रिकॉर्ड आपकी टीम ने बनाए हैं। रियली सुपर हिट रिकॉर्ड है, मज़ा आ गया आप लोगों के साथ काम करके। मुझे Asclepius के happy birthday Jaiveer Singh ji best of luck God bless you क्या बात है, क्या बात है। अरे, आसाम के पास Agartala Agartala, Pandey ji God bless you happy birthday to you best of luck आप सब लोग इसी तरह हिम्मत के साथ जुटे रहो, दिन रात लगे रहो, मैदान में डटे रहो, मैदान मत छोड़ना, एक ना एक दिन तरक्की ज़रूर तुम्हारे कदम चूमेगी। Asclepius परिवार तुम्हारे साथ है, भगवान की दुआएँ आपके साथ है, हमारे आपकी हिम्मत और हमारी हिम्मत मजबूती से लड़ेंगे और दुनिया को जीतेंगे। हिम्मत मत हारना दोस्त, जज्बे से कभी पीछे मत हटना, कानूनी बन के दिन रात मेहनत करके अपने परिवार को वो खुशियाँ, वो सपने पूरे करना जो परिवार आज तक नहीं कर पाया। बहुत मज़ा आया अगरतला वालों, एक बार और आपको God bless you, best of luck, thank you so much. सभी लोगों से मुलाकात होनी ज़रूरी थी ना, तो मुझे उत्तराखंड को ले आओ, लाओ यार, जयपुर, उत्तराखंड, गाजियाबाद छोड़ क्यों रहे हो? अरे मेरा डिस्ट्रिक्ट तो वैसे मत छोड़ना, मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा। बालाघाट लाइव लाओ, सबको लाइव लाओ, कोई नहीं खाना खाएगा, टेंशन नहीं, लेट होने दे, लाइव ला। कहां पर है? अच्छा ये ये कहां से वेन्यू है?
हल्द्वानी का आवाज।
अरे वाह वाह वाह, खटीमा उत्तराखंड, आप लोगों को मेरी तरफ़ से जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएँ।
हल्द्वानी। हल्द्वानी।
God bless you, best of luck. और आप लोग हिंदुस्तान की नहीं, वर्ल्ड की सबसे
उत्तराखंड हल्द्वानी।
वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा तेज ग्रोथेबल टीम है खटीमा उत्तराखंड, जिन्होंने बहुत कम समय में बहुत अच्छी अचीवमेंट पाई है और आपके लीडर मिस्टर भंडारी जी ने आपको जो गाइडलाइन दी है उन पे चल के आज आप लोग यहाँ तक पहुँचे हो। तो खटीमा उत्तराखंड, आप लोगों को मेरी तरफ़ से बहुत बहुत best wishes, best of luck, God bless you. फट्टे चक दो, चक दो किल्ली, नाप दो दिल्ली, कर दो सिस्टम सेट। ये कहाँ है शुक्ला जी? बालाघाट। क्या आते हैं अनिरुद्ध? कैसे हैं हमारे बालाघाट वाले मराठा फाइटर?
God bless you happy birthday to all of you मेरी तरफ़ से आपको सलाम। भगवान परमात्मा अल्लाह गॉड वाहिगुरु आप में हिम्मत दे, शक्ति दे, हम सब मिलकर दुनिया जीते। किसी के घर में बीमारी ना रहे, किसी के घर में बेरोजगारी ना रहे, किसी के भी कोई सपने ऐसे ना रहे जो Asclepius में आने के बाद पूरे ना हो। ऐसे मैदान में डटे रहना, बालाघाट वालों, मैदान मत छोड़ना। आपकी लीडरशिप कमाल है, बेमिसाल है। छह साल बेमिसाल। Thank you Balaghat. Bharatpur Bharatpur Bharatpur. Shukla ji Shukla ji God bless you best of luck Bharatpur वालों। अरे ये एक रियासत है जट्टों की जो कभी अंग्रेज़ भी गुलाम नहीं कर पाए यार। ताली बजती है इस पे। ताली बनती है यार। शुक्ला एंड टीम, आप सबको बहुत बहुत जन्मदिन की मुबारकबाद। भगवान, अल्लाह, खुदा, गॉड, वाहेगुरु आपको सलामत रखे, दिन दुनी रात चौगनी आप तरक्की करो, हिम्मत जज्बा बना रहे, कभी ना गिरो, किसी भी हालत में चलते रहो, मैदान में डटे रहो। बस कुछ सालों की बात है, जब तुम्हारे सबके पास भगवान ने चाहा तो Mercedes, Jaguar, Audi, BMW, Range Rover जैसी गाड़ियाँ Asclepius परिवार में लाइन लग जाएगी। एक ऐसा दिन ज़रूर आएगा। आज हमारे पास सौ के आसपास लग्जरी है, hundred luxury in six years, छह साल में। और मैं गारंटी देता हूँ, यह भी लिख लेना कि हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा लग्जरी अपने पास होंगी और सबसे ज़्यादा करोड़पति भी अपने होंगे। यह ऐलान है अपना। और बचा कोई सिग्नल? जयपुर का ज़रूर दिखा। जयपुर में मेरी बीवी रहती है, बात समझा कर यार। अरे मदन लाल जी, कैसे हैं आप मदन लाल जी?
नमस्कार नमस्कार गुरुदेव, नमस्कार।
नमस्कार मदन लाल जी, आपको आज कंपनी जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। Happy birthday to you.
sir आपको आपको भी बहुत बहुत बधाई sir.
और हमारी जम्मू एंड कश्मीर टीम जो हमारे देश का भी ताज है और कहीं ना कहीं कंपनी का भी ताज है आप लोग। मदन लाल जी जैसे इनोसेंट और प्यारे लीडर मैंने मेरे जीवन में कभी नहीं देखे। Madan Lal ji, you are the best leader in Asclepius में आप जितने बेस्ट लीडर है उसमें से एक हो, और आप जैसे लोगों के साथ काम करके मजा आ गया।
Thank you Gurudev.
जम्मू वालों, happy birthday to you, best of luck, God bless you.
Thank you Gurudev thank you so much thank you आपका आशीर्वाद चाहिए।
Jaipur, ओ प्रभु जयपुर, प्रभु सिंह जी, पहली आईडी हो आप कंपनी की। ये जयपुर से जो प्रभु सिंह घूम रहा नीले कोट में, ये कंपनी नहीं बनी थी उससे पहले पैसे दे गया, बोला जितने भी हो लगा लेना, आपके साथ काम करना है।
हेलो।
प्रभु सिंह जी, आपका बहुत बहुत हैप्पी बर्थडे टू यू, जन्मदिन की कंपनी के बहुत बहुत मुबारक हो आपको, आपकी अचीवमेंट भी मुबारक हो।
अभी नॉर्मली से चलेगा जैसे नॉर्मल मीटिंग होती है ना।
और जयपुर वालों, आपका ये जज्बा, ये जोश, ये हिम्मत ऐसे ही बनी रहे।
वैसे ही रखो क्या मेरे को शो हो रहा है।
दिन दुनी रात चौगनी आप तरक्की करो, मैदान में डटे रहो। दोस्तों, मुसीबतें आएँगी, तकलीफें आएँगी, पर हारना मत, डट के सामना करना।
हाँ हाँ देखो।
जीवन में जब भी आप कोई बड़ा काम करोगे तो एक चैलेंज ज़रूर आएगा, उस चैलेंज को बीट करने के लिए तैयार रहना। Thank you so much all India.
Haldwani. Haldwani.
तकरीबन पूरे भारत में हमारी बात हो गई है, एक बार जोरदार तालियाँ हो जाए।
Uttarakhand Haldwani.
Thank you so much
Uttarakhand Haldwani sir Nainital.
दोस्तों। कंपनियाँ बहुत आएँगी, जाती रहेंगी, आती रहेंगी, जाती रहेंगी, आती रहेंगी। ये तो सिलसिला आज से नहीं, पिछले 22-25 साल से चल रहा है, हाँ है ना?
अभी होस्ट।
और जो आदमी इधर उधर के भटकते हो फेलियर होते हैं, अचीवर कभी नहीं जाता। एक अचीवर नहीं जाता, और जिसका विजन क्लियर है कि यार अभी नहीं मिली तो दो साल बाद तरक्की मिलेगी। जब महिपाल सर बारह करोड़ कमा सकते हैं, शिव कुमार नौ करोड़ कमा सकता है, अमित दुबे साढ़े पांच करोड़ कमा सकता है, अनुज कमा सकता है, तो यहाँ बैठा हिंदुस्तान का बैठा हर फाइटर क्यों नहीं कमा सकता? अगर क्यों जानना चाहते हो तो इनसे जानो ये काम कैसे करते हैं। जैसे ये काम करते हैं वैसे काम कर लो, जहाँ ये पहुँच गए वहाँ तुम सब पहुँच जाओगे। तो दोस्तों, कुछ नए प्रोडक्ट जो नवंबर या दिसंबर एंड तक आ जाएँगे, बहुत यूज के प्रोडक्ट हैं, आप सबके बहुत काम आएँगे। वो आज कंपनी लॉन्च करने जा रही है। और प्रोडक्ट का पिटारा जब हमारी नई यूनिट बन जाएगी, क्योंकि यार देखो तुम लोग ना अच्छा काम बहुत करते हो, लेकिन मुझे बड़ी परेशानी हो जाती है। एक रुपए की सेल भेज रहे हो, एक रुपए की मान लो, ठीक है, क्योंकि अगर मैंने ये बता दिया इतने करोड़ की सेल हमारी आ रही है तो फिर चुनचुने लग जाएँगे बाजार में। तो इतना ही बता रहा हूँ, एक रुपए की भेज रहे हो, फिर अचानक दो रुपए की भेज देते हो। अरे दादा मैंने तैयारी तो एक रुपए की करी थी प्रोडक्ट भेजने की, रॉ मटेरियल की, अचानक दो रुपए की भेज देते हो। तो मतलब तुम लोगों ने ना हमारा प्रोडक्शन डिपार्टमेंट हिला रखा है। प्रोडक्शन वाला मेरे आके, आके बोलता है आपके वेयर हाउस में बहुत माल पड़ा है, बहुत माल पड़ा है। अभी उनतीस तारीख की क्लोजिंग हुई, सुबह जाके फोटो खींच रहा है, माल सारा खत्म हो गया। ये कमाल आप लोगों का, ये धमाल आप लोगों का है। इसी को कहते हैं छह साल, छह साल ऐसे ही करते रहेंगे दोस्तों हम कमाल। तो कुछ प्रोडक्ट्स आज आपके लिए मैं लॉन्च करता हूं, बाकी ज्यादातर प्रोडक्ट्स।